हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने H D S tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग जैक बोर्ड क्लास नाइन का मैथ सॉल्व करेंगे, प्रश्नावली छह दशमलव तीन। ओके, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर और चार नंबर मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, प्लेलिस्ट पर वीडियो मिल जाएगा आपको। आज देखेंगे हम लोग पांच नंबर और छह नंबर। पांच नंबर का क्वेश्चन देखिए, दी गई आकृति में यदि पी क्यू लंब पी एस कोमा पी क्यू समानांतर एस आर कोमा कोण एस क्यू आर बराबर अट्ठाईस डिग्री और कोण क्यू आर टी बराबर पैंसठ है तो एक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए एक आकृति दिया हुआ है जिसमें पी क्यू लंब पी एस है, पी क्यू पी क्यू लंब पी एस यहाँ पर नब्बे डिग्री का कोण है। और यहाँ पर देखिए पी क्यू समानांतर एस आर, पी क्यू समानांतर एस आर, ये दोनों समानांतर है, ओके समांतर है। अब यहाँ पर देखिए S Q R, S Q R यहाँ पर अट्ठाईस डिग्री है और यहाँ पर देखिए Q R T, Q R T यहाँ पर पैंसठ डिग्री दिया हुआ है। हम लोगों को एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है, तो चलिए इसको हम लोग सोल्व करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए दो त्रिभुज है, पहला है क्यू आर एस, यहाँ पर ये वाला त्रिभुज, और दूसरा त्रिभुज है पी क्यू एस, ये वाला ऊपर वाला। ओके, दो त्रिभुज है, दो दो त्रिभुज से हम लोग एक्स और वाई का मान निकाल लेंगे। सबसे पहले देखिए त्रिभुज क्यू आर एस में, त्रिभुज क्यू आर एस में ये वाला त्रिभुज में देखिए, ये वाला त्रिभुज में देखेंगे तो यहाँ पर एक अट्ठाईस डिग्री दिया हुआ है। ओके, और यहाँ पर देखिए कुछ कॉन्सेप्ट आप लोगों को पता होना चाहिए, जैसे कि जो मैं पेंसिल से लिखूंगा जो कुछ भी यहाँ पर वो आप रफ समझ लीजिएगा। ओके, देखिए यहाँ पर अगर हम लोग समझते हैं एक त्रिभुज इस तरीके से, और ये त्रिभुज का एक बाह्य कोण है, तो ये जो बाह्य कोण होता है त्रिभुज का, ये दोनों त्रिभुज का अंतः, त्रिभुज का अंतः ये दो कोण का योग के बराबर होता है बाह्य कोण। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक त्रिभुज है और ये वाला बाह्य कोण है, तो इसको और इसको ये दोनों कोण को हम लोग जोड़ेंगे तो ये बाह्य कोण के बराबर हो जाएगा। ओके, त्रिभुज क्यू आर एस में। तो यहाँ पर देखिए नीचे आप लोगों को लिखना है कोण एस क्यू आर, देखिए एस क्यू आर ये वाला अट्ठाईस डिग्री है, ओके, प्लस कोण Q S R, Q S R बराबर, देखिए बहिष्कोण, इसको बाह्य कोण या फिर बहिष्कोण भी कह सकते हैं, कोण क्यू आर टी, कोण क्यू आर टी, ये दोनों को, इस कोण को और इस कोण को जोड़ेंगे तो यहाँ पर पैंसठ डिग्री हो जाएगा। ओके, इसके जैसे ये दो कोण का योग बाह्य कोण के बराबर होगा। तो नीचे हम लोग वैल्यू रख देंगे, जिससे यहाँ पर देखिए एस क्यू आर का अट्ठाईस डिग्री दिया हुआ है यहाँ पर, और यहाँ पर देखिए कोण Q S R, Q S R, Q S R यहाँ पर वैल्यू नहीं दिया हुआ है तो इसको सेम उतार देंगे। और देखिए बहिष्कोण यानी कि क्यू आर टी, यहाँ पर क्यू आर टी पैंसठ डिग्री दिया हुआ है तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग पैंसठ डिग्री। अब नीचे देखिए यहाँ पर त्रिभुज क्यू आर एस, त्रिभुज क्यू आर एस को सेम लिख देंगे और पैंसठ डिग्री को उतारेंगे, उसके बाद अट्ठाईस डिग्री को इधर ले आएंगे। ओके, अट्ठाईस डिग्री को इधर ले आएंगे तो माइनस में हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर प्लस में है, प्लस को बराबर का दूसरे साइड लाते हैं तो माइनस हो जाता है। पैंसठ में अट्ठाईस माइनस कर देंगे तो हमारे पास सैंतीस डिग्री बचेगा। इस तरीके से कोण क्यू एस आर सैंतीस डिग्री हो गया है। यहाँ पर कितना आया है सैंतीस डिग्री। अब देखिए सैंतीस डिग्री यहाँ पर तो आ चुका है। नीचे नीचे हम लोग लिखेंगे अब पी क्यू समानांतर एस आर है। देखिए पी क्यू पी क्यू समानांतर एस आर है। अगर इस तरीके से दो रेखा रहता है और यहाँ पर एक तिरछेदी रेखा रहेगा तो ये वाला कोण और ये वाला कोण दोनों बराबर होता है। ओके, तो यहाँ पर देखिए एकांतर अंतर कोण से बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पी क्यू समानांतर एस आर है और क्यू एस एक तिरछेदी रेखा है। ये वाला देखिए क्यू एस ये एक तिरछेदी रेखा है और यहाँ पर हम लोग इसको पी और क्यू मान सकते हैं। देखिए पी क्यू और नीचे वाला एस आर, यहाँ पर एस है यहाँ पर आर है। ओके, या फिर हम लोग यहाँ एस लगा देते हैं। चलिए एस आर यहाँ पर है तो ये दोनों कोण बराबर हो जाएगा। तो जितना यहाँ पर है उतना ही यहाँ पर भी हो जाएगा। यहाँ पर सैंतीस है तो एक्स भी सैंतीस हो जाएगा। तो नीचे देखिए कोण पी क्यू एस बराबर कोण क्यू एस आर हो जाएगा एकांतर अंतर कोण से। ये वाला कोण और ये वाला कोण दोनों कोण बराबर हो जाएगा। तो इस तरीके से सैंतीस बराबर एक्स हो जाएगा। ओके, यानी कि एक्स बराबर सैंतीस, तो एक्स बराबर सैंतीस डिग्री यहाँ पर आ चुका है। एक्स का मान निकाल लिए, अब हम लोग वाई का मान निकालेंगे। नेक्स्ट देखिए पी क्यू लंब पी एस, यहाँ पर देखिए पी क्यू लंब है पी एस पर, यहाँ पर नब्बे डिग्री है। यहाँ पर फिर से एक त्रिभुज है, कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए त्रिभुज के तीनों कोनों का, तीनों अंतः कोनों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो यहाँ पर देखिए लंब है, यहाँ पर लंब मतलब नब्बे डिग्री, और यहाँ पर x का मान हम लोग सैंतीस निकाल लिए हैं और y तीनों को जोड़ देंगे, नब्बे प्लस यहाँ पर सैंतीस और यहाँ पर y बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, और वहां से हम लोग y का मान निकालेंगे। तो चलिए नीचे हम लोग लिखते हैं। देखिए नीचे आप लोगों को लिखना है त्रिभुज पी क्यू एस में देखिए कोण P plus कोण पी क्यू एस प्लस कोण पी एस क्यू बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। ओके, जैसे कि मैंने कहा त्रिभुज पी क्यू एस का तीनों अंतः कोण को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। यहाँ पर ब्रैकेट में लिखना है त्रिभुज के अंतः कोणों का योग बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। अब नीचे देखिए वैल्यू हम लोग रखेंगे। यहाँ पर सबसे पहले कोण P, कोण P यहाँ पर नब्बे डिग्री है, कोई दिक्कत नहीं है। अब नीचे देखिए यहाँ पर x plus Y, ये वाला x plus Y दोनों को जोड़ देंगे हम लोग, बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। यहाँ पर एक सौ अस्सी डिग्री। अब यहाँ पर देखिए एक्स वाई को नीचे एक्स वाई उतार देंगे और नब्बे को बराबर का दूसरी साइड लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा। इस तरीके से एक सौ अस्सी माइनस नब्बे हो जाएगा। अब देखिए x का मान सैंतीस निकाल चुके हैं हम लोग, यहाँ पर x का मान सैंतीस, तो x का मान सैंतीस लिख देंगे। फिर यहाँ पर देखिए y लिखेंगे, उसके बाद बराबर एक सौ अस्सी में नब्बे माइनस करेंगे तो नब्बे होगा। अब यहाँ पर y को नीचे उतार देंगे यहाँ पर, उसके बाद सैंतीस को बराबर का दूसरे दूसरे साइड ले आएंगे तो माइनस हो जाएगा।
अब देखिए y बराबर नब्बे माइनस सैंतीस डिग्री हो गया। अब y बराबर नब्बे में सैंतीस माइनस करेंगे तो तिरपन बचेगा। इस तरीके से y बराबर तिरपन आ चुका है। तो फाइनल आंसर हमारा देखिए, अतः x बराबर सैंतीस डिग्री और y बराबर तिरपन डिग्री, ये हमारा आंसर आ चुका है। ओके, इसे आप नोट कर लीजिए। I hope ये एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। लिख लिख कर बताने में, लिखने में भी काफ़ी ज़्यादा वक्त लग जाता है तो फिर वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक्सप्लेनेशन किया है। कहीं पर भी दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में जरूर क्लियर कर दूंगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग सिक्स नंबर की ओर। अब देखिए सिक्स नंबर सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, दी गई आकृति में त्रिभुज पी क्यू आर, देखिए त्रिभुज पी क्यू आर की भुजा क्यू आर को बिंदु एस तक बढ़ाया गया है। देखिए क्यू आर को बिंदु एस तक बढ़ाया गया है। यदि कोण पी क्यू आर, कोण पी क्यू आर ये वाला कोण, ओके, ये पूरा कोण का बात हो रहा है, और कोण पी आर एस के समद्विभाजक बिंदु टी पर मिलते हैं, इसका समद्विभाजक और इसका समद्विभाजक बिंदु टी पर मिल रहा है, तो सिद्ध कीजिए कि कोण क्यू टी आर, कोण क्यू टी आर ये वाला कोण बराबर एक बटे दो कोण Q P R, Q P R ये वाला कोण। तो बताना है कि हम लोगों को यहाँ पर सिद्ध करना है कि ये वाला जो कोण टी है, ओके, कोण टी है वो आधा है कोण पी का। ओके, तो चलिए इसको हम लोग सोल्व करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देखिए लिखेंगे हल। हल देने के बाद यहाँ पर भी देखिए दो त्रिभुज है, एक त्रिभुज है P Q R, P Q R ये वाला एक त्रिभुज है, और दूसरा त्रिभुज है टी क्यू आर ये वाला त्रिभुज। पहले हम लोग ये वाला त्रिभुज को लेते हैं। देखिए कोई भी त्रिभुज है, कोई भी त्रिभुज है, किसी भी प्रकार का त्रिभुज है, अंतः कोण को जोड़ेंगे तो कितना हो जाता है, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग यहाँ पर देखिए कोण पी क्यू आर इसका भी तीनों अंतः कोण जोड़ेंगे और टी क्यू आर इसका भी तीनों अंतः कोण जोड़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए तीनों अंतः कोण जोड़ते हैं। पहले लिखेंगे हम लोग हल देने के बाद त्रिभुज पी क्यू आर में कोण पी क्यू आर यानी कि ये वाला कोण प्लस कोण पी आर क्यू यानी कि ये वाला कोण, ओके पी आर क्यू ये वाला कोण प्लस कोण Q P R, Q P R ये वाला कोण, तीनों कोण को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। इसको हम लोग समीकरण एक लिख देते हैं, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सेकंड देखिए, तथा त्रिभुज टी क्यू आर में ये वाला टी क्यू आर में, तो इसको जोड़ेंगे, ये पूरा कोण को जोड़ेंगे और इसको जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी हो जाएगा। नीचे देखिए त्रिभुज T Q R, T Q R यानी कि ये वाला कोण प्लस कोण Q R T, Q R T ये पूरा, ओके ये पूरा कोण प्लस कोण क्यू टी आर यानी कि ये वाला क्यू टी आर ये वाला कोण, तीनों को जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी हो जाएगा, एक सौ अस्सी। इसको सेकेंड समीकरण मान लेते हैं। पहला समीकरण दूसरा समीकरण मान लिए हैं। अब दोनों समीकरण में देखिए वैल्यू क्या हो रहा है, एक सौ अस्सी हो रहा है, तो दोनों बराबर हो सकता है ना आराम से। ये जितना भी यहाँ पर तीन कोण है, तीनों कोण इस तीनों कोण के बराबर हो जाएगा क्योंकि दोनों का वैल्यू एक सौ अस्सी ही है। ओके, इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, जैसे कि अगर ए बराबर बी है और यहाँ पर बी बराबर सी है तो यहाँ पर हम लोग ए बराबर सी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि दोनों में बी है, यहाँ पर दोनों में एक सौ अस्सी है तो इसलिए इसको और इसको हम लोग बराबर लिख सकते हैं। नीचे लिखना है समीकरण एक तथा दो से। अब दोनों को बराबर लिख देंगे। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है टी कोण टी क्यू आर कोण टी क्यू आर प्लस कोण क्यू आर टी कोण क्यू आर टी फिर प्लस कोण क्यू टी आर कोण क्यू टी आर बराबर, ये वाला हमारा समीकरण दूसरा है। और अभी पहला समीकरण को इधर लिखेंगे। देखिए यहाँ पर पहला समीकरण है कोण पी क्यू आर कोण पी क्यू आर प्लस कोण P R Q P R Q plus कोण Q P R Q P R, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये वाला को देखिए, कोण क्यू आर टी कोण क्यू आर टी, यहाँ पर इस कोण को देखिए, यहाँ पर दो कोण है, पहला कोण तो ये वाला कोण है और दूसरा कोण ये वाला कोण है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर कोण क्यू आर टी में दो कोण है, पहला कोण है ये ऊपर वाला और दूसरा कोण है नीचे वाला, तो इसको हम लोग अलग अलग लिख देंगे नीचे। देखिए सबसे पहले इसको उतार देंगे सेम टू सेम, यहाँ पर कोण T Q R T Q R उतर गया। अब इसके स्थान पर हम लोग दोनों को अलग अलग लिखेंगे, जैसे पी आर क्यू, ये वाला कोण पी आर क्यू, यहाँ पर मैंने लिख दिया, देखिए पी आर क्यू प्लस, फिर अब ऊपर लिखेंगे हम लोग टी आर पी। ओके, देखिए टी आर पी, या फिर इसको हम लोग लिख सकते हैं पी आर टी, कोई दिक्कत नहीं है। तो नीचे मैंने लिखा है पी आर टी। उसके बाद ये तो हो गया, इसी को बदल कर इतना सा हम लोग लिखे हैं। ओके, टुकड़ा कर दिए हैं बस, और इधर सेम उतार दिए हैं पूरा। देखिए कोण Q T R Q T R बराबर, ये तो पूरा सेम ही है। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट में ब्रैकेट को हटा देंगे हम लोग, ब्रैकेट को हटा देंगे तो सेम उतर जाएगा, कोण टी क्यू आर प्लस कोण पी आर क्यू प्लस कोण पी आर टी प्लस कोण क्यू टी आर बराबर कोण पी क्यू आर प्लस कोण पी आर क्यू प्लस कोण क्यू पी आर। देखिए सेम उतर गया है नीचे। ओके, यहाँ पर कोण लगाना है। अब देखिए नीचे ध्यान से देखिए, यहाँ पर कोण पी आर क्यू और यहाँ पर भी कोण पी आर क्यू है, दोनों में पी आर क्यू है, बीच में बराबर है, तो दोनों कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जैसे इस तरीके से होगा, इस तरीके से देखिए देखिए पी आर क्यू बराबर कोण पी आर क्यू, अगर देखिए पी आर क्यू का बराबर का इधर ले आएंगे हम लोग तो कोण P R Q minus, okay minus हो जाएगा कोण पी आर क्यू, तो इस तरीके से यहाँ पर बराबर जीरो हो जाएगा, ये दोनों कट जाएगा। ओके, तो इतना लंबा ना करके हम लोग डायरेक्ट एक ही बार यहाँ पर काट दिए हैं। आप इसको पेन से ही काट दीजिएगा, इस तरीके से पेन ही यूज कीजिएगा यहाँ पर इस तरीके से ये कट गया। अब देखिए नेक्स्ट, जो यहाँ पर मैं पेंसिल यूज कर रहा हूँ वो रफ है, ओके ना, सिर्फ पेन, जो पेन मैं यूज कर रहा हूँ वो आपके लिए नोट है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए जो बचेगा उसको साफ साफ नीचे लिख देना है। ओके, ये दोनों को हटाकर जो भी बचेगा इसको लिख देना है। कोण टी क्यू आर प्लस कोण पी आर टी प्लस कोण क्यू टी आर बराबर कोण पी क्यू आर बराबर कोण क्यू पी आर। अब नीचे देखिए, चूंकि क्यू टी जो है वो पी क्यू आर का समद्विभाजक है, देखिए Q T Q T Q T जो है वो पी क्यू आर का समद्विभाजक है यहाँ पर। ओके, ये वाला कोण और ये वाला कोण दोनों बराबर है, और यहाँ पर भी है वैसे, लेकिन पहले इसको देख लेते हैं। देखिए पी क्यू आर का समद्विभाजक है क्यू टी। तो देखिए आपको साफ साफ दिखाई दे, इसलिए मैंने जो कुछ भी रफ किया था मैंने मिटा दिया। यहाँ पर ध्यान से देखिए, कोण टी क्यू आर, ये वाला कोण को, यानी कि ये वाला कोण को, ये जो कोण है आधा है, किसका है, पी क्यू आर का, क्योंकि ये समद्विभाजित कर रहा है ये वाला रेखा, इसीलिए। तो यहाँ पर हम लोग इसको नीचे लिखेंगे, कोण टी क्यू आर बराबर एक बट्टे दो कोण P Q R, P Q R का ये वाला आधा है। ओके, अब नीचे देखिए ध्यान से, यहाँ पर कोण पी क्यू आर बराबर two T Q R, two कोण टी क्यू आर हो जाएगा। ओके, ये कैसे होगा, तो इसको भी चलिए हम लोग रफ करके समझते हैं। वैसे रफ करने का जरूरत नहीं है, बहुत ही आसान। देखिए P Q R, P Q R यहाँ पर है तो इसको हम लोग इधर ले आएंगे, और ये वाला जो दो है, दो देखिए बराबर का दूसरे साइड जब जाएगा तो यहाँ पर भाग में है तो इधर आकर गुना में हो जाएगा, और इसके पास हम लोग पलट दिए हैं, पी क्यू आर को इधर लिख दिए हैं और टी क्यू आर को इधर लिख दिए हैं। टी क्यू आर में यहाँ पर दो, ये वाला दो इधर आएगा तो यहाँ पर दो हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लोग दो लिख दिए हैं। इसको समीकरण चार मान लेते हैं। ओके, अब देखिए समीकरण तीन और चार से, समीकरण तीन यहाँ पर देखिए समीकरण तीन यहाँ है और समीकरण चार यहाँ है, तो हम लोग अभी क्या करेंगे, साफ साफ समीकरण तीन को नीचे लिख देते हैं। ओके, समीकरण चार के बारे में बाद में पता चलेगा, पहले तीन को हम लोग नीचे लिखते हैं। देखिए तीन को यहाँ पर लिखे हैं कोण T Q R, T Q R हो गया है, उसके बाद प्लस कोण P R T, P R T भी लिख लिए हैं हम लोग, उसके बाद यहाँ पर कोण Q R T, Q R T भी लिख लिए हैं, और यहाँ पर देखिए अभी इसको छोड़ देते हैं, इसको छोड़ देते हैं, और इसको देखिए लास्ट में हम लोग यहाँ पर लिखे हुए हैं लास्ट में, कोण क्यू पी आर, देखिए कोण क्यू पी आर, इसको यहाँ पर हम लोग बदल के लिखेंगे। अब देखिए समीकरण चार को, कोण पी क्यू आर, ओके, कोण पी क्यू आर बराबर है किसके बराबर है, कोण देखिए टू कोण टी क्यू आर का, तो पी क्यू आर के स्थान पर टू कोण टी क्यू आर हम लोग लिख सकते हैं। तो बस इसी को चेंज कर देना है, बस यहीं पर हम लोग बदले हैं, बाकी सेम उतार दिए हैं। अब नीचे देखिए यहाँ पर टी क्यू आर है और यहाँ पर टू टी क्यू आर है और बीच में बराबर है, तो यहाँ पर घट जाएगा। देखिए टी क्यू आर कट जाएगा और यहाँ पर टी क्यू आर कट जाएगा, लेकिन यहाँ पर दो बार टी क्यू आर है इसलिए सिर्फ एक बार कटेगा, एक बार रह जाएगा। तो देखिए ये तो कट चुका है, एक्चुअली में ये भी कटा है। ओके, इसको ना काट कर हम लोग बस ये दो को काट देते हैं। चलिए ठीक है, अब यहाँ पर देखिए इसको उतारेंगे, कोण P R T, P R T हो गया, फिर कोण Q T R, Q T R उतार दिए, बराबर है, बराबर लगा दिए। यहाँ पर दो तो कट चुका है, अब T Q R, T Q R को उतार दिए और यहाँ पर Q P R, Q P R रह गया। अब इसको समीकरण पांच मान लेते हैं। अब नेक्स्ट देखिए सेम जैसे यहाँ पर समद्विभाजित कर रहा था क्यू टी, उसी प्रकार यहाँ पर देखिए आर टी जो है वो पी आर एस को समद्विभाजित कर रहा है। ओके, यहाँ पर नीचे हम लोग लिखेंगे चूंकि आर टी कोण पी आर एस को समद्विभाजित करता है, तो यहाँ पर फिर से हो जाएगा कोण पी आर टी बराबर एक बटे दो कोण पी आर एस। कोण पी आर एस यहाँ पर है और ये समद्विभाजित कर रहा है आर टी। यहाँ पर देखिए कोण पी आर टी, ये वाला जो कोण है ये कोण आधा है पी आर एस का, तो इसी को नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है कोण पी आर टी बराबर एक बटे दो कोण पी आर एस। अब यहाँ पर देखिए त्रिभुज पी क्यू आर में फिर से आते हैं हम लोग, ये वाला त्रिभुज में फिर से एक बार आ रहे हैं कोण पी क्यू आर में, पी क्यू आर इस तरीके से है, पी क्यू आर इस तरीके से। ओके, यहाँ पर पी है, यहाँ पर क्यू है और यहाँ पर आर है। ये दोनों कोण को जोड़ेंगे तो ये बहिष् कोण यानी कि बाह्य कोण के बराबर हो जाएगा। ये दोनों कोण को हम लोग अगर जोड़ते हैं तो ये पूरा का पूरा कोण आ जाएगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने पहले भी बताया है बहिष् कोण त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के अंतः दो कोण के बराबर होता है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग लिखेंगे इसको इस तरीके से, देखिए कोण पी आर एस, कोण पी आर एस बराबर कोण पी क्यू आर प्लस कोण क्यू पी आर, त्रिभुज पी क्यू आर का बहिष् कोण। ओके, यानी कि ये दोनों कोण को हम लोग जोड़ दिए हैं और इस कोण के बराबर हो गया है। अब नीचे देखिए, नीचे क्या करेंगे हम लोग, कोण पी आर एस उतार देंगे सेम, और यहाँ पर देखिए P Q R, P Q R, P Q R अगर हम लोग ध्यान से देखें तो कहाँ है पी क्यू आर, यहाँ पर देखिए पी क्यू आर किसके बराबर है, टू कोण टी क्यू आर, तो इसको टू कोण टी क्यू आर में बदल देंगे पी क्यू आर को। ओके, बदल दिए हैं और इसको सेम उतार दिए हैं पी क्यू आर को, और ये हो जाएगा समीकरण सिक्स। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। ओके, अब यहाँ पर ध्यान से देखिए कोण P R T, P R T वाला कोण को यहाँ पर हम लोग उतार दिए हैं। ओके, बराबर देखिए एक बटे दो पी आर एस, एक बटे दो पी आर एस, इसको उतार रहे हैं सेम टू सेम, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इसको सेम टू सेम यहाँ पर उतार दिए हैं। अब देखिए बराबर देने के बाद यहाँ पर देखिए कोण पी आर एस, इसको बस देखिए पी आर एस को देखिए, पी आर एस किसके बराबर है, दो कोण टी क्यू आर प्लस कोण क्यू पी आर के बराबर है। तो इसको हम लोग देखिए लिख दिए हैं यहाँ पर टी क्यू आर प्लस कोण Q P R same. Okay, अब यहाँ पर जो दो है उसको यहाँ पर दो लिख दिए हैं। अब क्योंकि यहाँ पर आधा है तो यहाँ पर भी आधा हम लोग लिखेंगे, एक बटे दो यहाँ है इसलिए यहाँ पर भी एक बटे दो लिखना पड़ेगा। इसको फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, यहाँ पर जो कुछ भी है उसको यहाँ पर हम लोग लिख दिए हैं इतना सा। और देखिए यहाँ पर P R S, P R S के बराबर है दो कोण टी क्यू आर प्लस कोण क्यू पी आर, तो पी आर एस के बराबर है। ओके, यानी कि यहाँ से यहाँ तक, थोड़ा सा साफ कर लूँ मैं ताकि आपको बेटर समझ में आएगा। देखिए अभी मैं इसको करता हूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये वाला पार्ट है और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये वाला पार्ट है, मिक्स हो गया है दोनों के। P R S P R S के बराबर है देखिए यहाँ पर टू कोण T Q R P Q R, लेकिन यहाँ पर हाफ है इसलिए यहाँ पर भी हाफ लगाना पड़ेगा। अब नेक्स्ट देखिए हम लोग सोल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर P Q R P Q R के सेम उतार दिए हैं और अभी पूरा का पूरा पूरा का पूरा इसको हम लोग गायब कर देंगे। तो क्या बचेगा हमारे पास, देखिए एक बट्टे दो इंटू टू कोण टी क्यू आर प्लस कोण क्यू पी आर। अब इसको सोल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा। चलिए मैं सोल्व करके बताता हूँ आपको। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास देखिए एक बट्टे दो, फिर यहाँ पर है दो टी क्यू आर प्लस कोण क्यू पी आर। अब यहाँ पर एक बट्टे दो है तो दोनों में एक बट्टे दो हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में दो टी क्यू आर प्लस कोण पी क्यू पी आर, यहाँ पर दो हो जाएगा, यहाँ पर भी दो हो जाएगा, ब्रैकेट खुल गया। अब ये वाला दो ये वाला दो कट जाएगा तो हमारे पास बचेगा टी क्यू आर यहाँ पर प्लस है, प्लस कोण क्यू पी आर, यहाँ पर देखिए दो है तो उसके यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं एक बट्टे दो। ओके, एक बट्टे दो। तो यहाँ पर देखिए टी क्यू आर, यहाँ पर टी क्यू आर है, कोण टी क्यू आर, फिर प्लस प्लस फिर एक बट्टे दो, एक बट्टे दो कोण Q P R, Q P R, कोई दिक्कत नहीं है, इसको सॉल्व करने से इतना आया है। अब नेक्स्ट देखिए समीकरण चार में से पांच घटाने पर। तो चलिए हम लोग यहाँ पर समीकरण पांच में से सात घटाते हैं। समीकरण पांच, यहाँ पर समीकरण पांच आप देख सकते हैं और समीकरण सात यहाँ पर समीकरण सात है। ओके, तो चलिए मैं यहाँ पर आपको रफ करके दिखाता हूँ समीकरण पांच में से सात घटाने से क्या होगा। समीकरण पांच यहाँ पर है तो इसको हम लोग लिखेंगे कोण पी आर टी प्लस कोण क्यू टी आर बराबर कोण टी क्यू आर प्लस कोण क्यू पी आर, कोण क्यू पी आर। इसमें से माइनस करना है समीकरण सात को। ओके, समीकरण सात को माइनस करना है और समीकरण सात यहाँ पर है तो इसको हम लोग लिखेंगे नीचे कोण पी आर टी बराबर बराबर कोण टी क्यू आर, कोण टी क्यू आर प्लस यहाँ पर एक बट्टे दो कोण क्यू पी आर, कोण क्यू पी आर। अब यहाँ पर माइनस करना है तो नीचे नीचे वाला में सब में माइनस कर देंगे। यहाँ पर ये माइनस हो जाएगा, यहाँ पर तो माइनस है ही, यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ये प्लस भी यहाँ पर माइनस हो जाएगा। ओके, ये वाला जो प्लस है ये हट जाएगा। ओके, हटाने की जरूरत नहीं है लेकिन माइनस लगा देना है नीचे। अब देखिए P R T P R T plus है ऊपर नीचे माइनस है, दोनों कट जाएगा, बचेगा कोण Q T R, Q T R बराबर कोण टी क्यू आर, नीचे भी टी क्यू आर है, ऊपर प्लस है नीचे माइनस है, कट जाएगा। अब यहाँ पर सेम सेम नहीं है तो उतार देते हैं कोण Q P R, Q P R, फिर यहाँ पर एक्चुअल में माइनस है। ओके, तो माइनस लिखेंगे, फिर एक बट्टे दो कोण क्यू पी आर, कोण क्यू पी आर। यहाँ पर जो रिजल्ट आया है उसी को यहाँ पर हम लोग लिखे हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर कोण क्यू टी आर, कोण क्यू टी आर बराबर कोण Q P R, Q P R minus, यहाँ पर देखिए माइनस है, फिर एक बट्टे दो, एक बट्टे दो, फिर कोण Q P R, Q P R हो गया। यहाँ पर देखिए कोण क्यू पी आर माइनस एक बटे दो क्यू पी आर है, तो Q P R Q P R है दोनों, यानी कि दोनों सेम ही है। यहाँ पर बस आधा माइनस करना है तो बचेगा एक बट्टे दो कोण क्यू पी आर, कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ पर पूरा एक है, एक में से आधा घटाएंगे तो आधा बचेगा, या फिर इस तरीके से समझ सकते हैं आप P Q R P Q R common ले लेंगे तो भी वैसे भी चलेगा, या फिर एक में आधा माइनस करेंगे तो आधा बचेगा। तो इस तरीके से कोण देखिए क्यू टी आर बराबर आ चुका है हमारा। तो वही है यहाँ पर फाइनल आंसर। देखिए कोण क्यू टी आर बराबर एक बट्टे दो कोण क्यू पी आर, यही प्रूव करना था हम लोगों को, ये प्रूव हो चुका है। तो यही हमारा आंसर भी आ चुका है। I hope समझ में आया होगा। अगर कहीं पर दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, एक बार रिपीट कीजिएगा तो जरूर समझ में आ जाएगा। अगर नहीं समझे हैं तो फिर भी दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट जरूर कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, और इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑन पर क्लिक कर दीजिए।